भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोग तंत्र इस लोग तंत्र का मंदिर है संसत भवन जहां होती है जन जन की आकांग्षाओं पर चर्चा और देश के भविश्य की दिशाता है मौझूदा संसत भवन को बनाया गया था सौ साल पहले इन सौ सालों में आवशक्ताओं के अनुरूप इसे कई बार रिपेर और रेनोवेट किया जा चुका है पर अब पुरानी संरचना में सीटिंग शमता बढ़ाना मुम्किन नहीं पर नाहीं मुम्किन है इंफरस्ट्रक्चर और टेकनोलोजी में सुधार कर उसे अपग्रेड करना इसी लिए आज नया संसत भवन एक विकल्प नहीं बलकि 21 सदी के नय और आत्म निर्भर भारत के लिए जरूरत बन गया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना को संजोए नया संसत भवन पहला होगा 64,500 वर्ग मीटर के विशाल एरिया में जिसका निर्मान 21 महीनों यानि की आजादी की 75 साल गिरा तक संपन्द कर लिया जाएगा और इसे खास बनाएगा हमारी सांस्कृतिक विविदताओं से प्रेरित इसका त्रिभुजाकार डिजाइन जिसे पहतर स्पेस मैनेजमेंट के लिए धुकम परोधी सिस्टम के मताबिक Z और Z प्लस लेवल की सुरक्षा सुनिश्चित करने इको फ्रेंडली ग्रीन कंस्ट्रक्शन से बिजली खपत को 30 प्रतिशत तक कम करने और अगले 150 से जादा सालों की जरूरतों पर खरा उतरने के लिए बनाया जाएगा नए संसद भवन की कुल सीटिंग शमता पहले के मुकाबले 150 प्रतिशत से भी अधिक होगी मतलब अब लोगसभा कक्ष में 888, राज्यसभा कक्ष में 384 जबकि संयुक्त संसद अधिवेशन में 1272 सांसदों की सीटिंग शमता होगी साथ ही दिजिटल इंटरफेस और आधुनिक सुविधाओं से युक्त होंगे सांसद कार्याले और लोगसभा और राज्यसभा हॉल होंगे हाई क्वालिटी ओडियो विडियो और हर एक डेस्क, इलेक्ट्रोनिक गैजट से लैस इसके अलावा यहाँ पर होगा भारत की भव्वे विरासत को दर्शाता सम्विधान हॉल, उस्तकाले, समिती कक्ष और भोजन क्षेत्र मतलब की नया संसद भवन होगा 130 करोड देशवासियों की आशाओं को नई बुलंदियां देने वाला हमारे देश के मजबूत लोकतंत्र को नई आयाम देने वाला शेत्रिय कला, कौशल और कारीगरी की अद्भुत जल्कियों को अपने कण-कण में समाने वाला और विशाल स्पेस और चेंबर से कहीं बढ़कर हमारे देश के विराट लोकतंत्रिक लक्षें को साकार करने वाला जैसे आपनिवेशिक काल के पुराने शहीद समारक के सामने हमने बनाया है नैशनल वार मेमोरियल ठीक वैसे ही पुराने संसदभवन के सामने आज हम बनाने जा रहे हैं नए और आत्म निर्भर भारत को समर्पित नया संसदभवन तो आईए आज इस एतिहासिक पल का साक्षी बनते हैं जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी करने जा रहे हैं भारत के नए संसदभवन का शिला नियास क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब करना ना भूले और देखते रहे हैं एच्पियर नियूज